नमस्कार क्रिश्ण भाईयों हमारे चैनल में आपका स्वागत है मैं विकास गौड तो क्रिश्ण भाईयों मंडियों में इस समय अलग-अलग माहुल बना हुआ है कुछ मंडियों में गिरावट भी है कुछ मंडियों में इस समय भाव इस्तिर भी है लेकिन जिस मंडियों मे आप बात करोगे चाहे आड़तिया हो चाहा कोई भी हो तो वो पता क्या कहेंगे आपसे सीधी बाती यह है कि उनके मुह पे केवल दो तीन सब्द है पहली बात के इस समय कोल्डों में आलू 2022 से भी जादा है और दूसरी बात तो यह कहेंगे कोल्डों की कैपसिटी जादा फि मंडियों में जैसे मावल देख रहे हैं यहां पर यह करमी में हल्किसी डिमंड में कमी आएगी यह तो फीदी से बात है अब गांड में तो कमी आ गई यह लेकिन जो घृड़ा उसमें कमी नहीं यह जा रही है और बढ़ुतरी होना भी इस लिए जरूरी हो गया क्योंकि ल ज्यादा पोच रहे हैं डमांड कम है और बयंद जब ज्यादा बच रहा ढ़ा है जब ज्ग्सक्स जादा बचता इस द चालिए पिमांब्स होई है या पbut Exam क suivre तेज कम होई है लेकिन गाड़ी पहुंच रही है लेकर ही उपने आ eyelashes हीision तो आज की भाव के बात करेंगे और इतनी चल्दी क्यों Butter सकते हैं लोग तो ड्रते रहेंगे और और पितनी साल से रहें अब मुझे एक बात बता ही आप वही लोगों के चार दिन पहले जैसे अलू का रेट चार सो तीस सो र्पे कंड़ाथ तक पहुंच गया लगवग 12 रुपे कुल्टर तक पहुंच गया अब दो चाल लोगों की बातों में आके आप इतनी जल्दी ड्र सकते वुल्क निड्र सकते क्यों क्यों कि जब आलू का 600 रुपे पहुंच आता रेट तो आप भी कह रहेते हैं हमारे साथ के अलू अब तो ज होनी चाहिए अंदर पांच परसें अभी रखनी चाहिए इसके बारे मैं आगे कभी बताऊंगा क्यों रुखनी चाहिए ठीक है तो किसन वहीं इतनी जल्दी आपको नीट रहना चाहिए आप वही लोगों जो एक्टरा की हिम्मत अपने आप में भी रख रहे थे हजार वा अधर लोग नहीं करते हैं और गराबट आ जाती है तो कमेंट पता है जातर किसान की कम उन लोगों की ज्यादा आती है कि अरे देखना महलू बगड़े आएगा किसानों को आप आलू बेचने से रोक रहे हो किसानों की आलत ही हो जाएगी हमने यह गोर करके देखा है अपन में तो हमारा तो यह है कि इतनी जल्दी हमें भड़ाना चाहिए अभी बहुत रॉंबा टाइम है और अभी क्या है अपरेल में कभी खुलते हैं लेकिन फिर भी खुलना है यह तो आपके लिए को सुनेरा मोखा मिलना है अब यह गराबट का कारण कोछ और है जैसे टेंपर को रखा है तो हमें भी कोछ आलू ऐसा लग रहा है कि चलो आज आलू की समझी नहीं आज तो कुछ यह बैसी समझी बना ले रहे तो यहीं एक महलूप बन जाता कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है ठीक है तो अब किसम बात करते हैं आज की मंडियों के बारे में तो सबसे आलू वहाँ पर सीधे सीधे पांसो तीस रुपे पेकेट पर आ गया था आज का अगर मैं भाव बताऊंगा तो आप खुस हो जाओगे कि बास्तम में अब तीजी का महले तो देखिए पानीपत मंडी में आज साथ गाड़ी है पहले नौ दस गाड़ी पहुंच रही थी न पुखराज और इन बेरेटियों में कोई भी तेजी देखने को मिली लेकिन चिपसोन आलू में तेजी देखने को मिली है अब किसनवाईयों बात करते हैं फर्पकाबाद मंडी की सात्रमपुर मंडी में किसनवाईयों आलू लगबग कल के पेच्छा आज गाड़ी से लेके 970 रुपे कुंटल तक विका है और पुखराज की बात करें 800 से लेके 878 रुपे कुंटल तक देखने को मिला है घृड़ लेंट के साथ आवग भी तो कम करनी पड़ती है लेकिन आवग अगर ज्यादा रखोगे या उतनी आवग रखोगे अब डिमांड उतनी है तो ग्राबट तो अल्की सी देखने को मिलेगी हर्मंडियू में दिल्ली में यही आल है दिल्ली में एक से 35 से चालिज गाड़ी पहुंच रहे है बिलेंस भी ज्यादा बचना यह खतरनाग चीज होती है और इसमें दिमांड कम रहेगी आप पहुंच लेकिन डिमांड के साथ सबसे बड़ी दिक्कत वाली बात है चारेश गाड़ी बिलेंस बचना यह सबसे बड़ी दिक्कत है तो तो 377 रुपए तक कुछ बी आई पे तो 600 बेखे लेकिन 600 के बहुत ही कम आज अलू बिके हैं और देखे 400 लेके 500 तक क्यों बता रहा हूं 400 लेके 500 तक तो 377 रुपए नॉर्मल बिके हैं और जो पांचो से शाड़े-पांसो रुपए ठीक है और जो तुमारे सबसाबात वाले वह तुमारे 570-580 तक विख रहा है या कोल्ड वाले बी आई पी वह भी 570 तक विख जाते हैं और चिपसोना की बात करें तुमारे चरणाशी वाला बिकरा होगा और तुमारे चरणाशी वाला बिकरा है और हम पहले यही यही कह रहे थे कि आपके आलू में लगवग जब ज्यादा तेजी आ जाएगी मतलब आलू बहुत उचाहें भी पहुंच जाएगा उसके बाद अगर सौर पचास रुपए गरावट आ जाता है तो हमें कोई दुख नहीं होता है लेकिन जैसे जैसे आलू बढ़ा है वही से आप गरावट देखने को मिले तो यह हमें सबसे बड़ी प्रॉल्म देखने को मिलती यह अगर आटस रुपे पेकट पहुंच जाता फिर लेकिन आलू अभी पहुंच आई है फिर गिर गया यह सबसे बड़ी दक्कत है हमारे लिए और इसके बावजुत कुछ लोगों को ड्राना यह और सबसे बड़ी प्रवाणों लगती है लिए बात करें तो आर्ट से लेके गयार रौपय कलो विकाह है नाजव्व क्याहिच वाईयों तो लेकिन साध्व गारी पहुंची। करते हैं अरो यूपी का आलग बाग सलRS 13th यूपलो विका है और इंद और का का विका है 9-10 रूपลियु यहांपår गुष्ञात में यूप में equipped Iraq यूपी का जो डंप और कोल्ड का अलू पहुंचा है और डंप में किसन वाई यूपी का जो आलू पहुंचा है जो पहुंचा है जो कि डंप वाला 500-600 रुपे विका है और कोल्ड वाला विकाई 600-700 रुपे यहां पर विकाई है यहां पर लगवाई यह आज गालू के भाव और मैंने आपको बता दिया अभी इतनी जल्दी आपको डरने जरूत नहीं है सपर लंबा है तो लंबी सपर में तुरंत हार मारना यह लेकिन हमें लंबे सपर को इंजोय करते रहना चाहिए अलू है कुछ भी हो सकता है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है वह भी बविश्री देखनी आए जो लोग आपके लिए गलत बाते बता रहे हैं और हम भी बविश्री देखनी आए तो इस बैसे बविश्री कोई नहीं तो हम तो पूरे सफर का अच्छी तरह लेंगे हर समय पर एंजोय लेंगे हम ठीक है कुछ लोगों ने भी 600 वी आलू पेचाहिए उन्होंने एंजो लिया 600 वाला भी हो सकता है कुछ लोग 700 वाली भी लेंगे कुछ लोग 500 500 वाला भी लेंगे तो सब तरह का इंजोय लेना बात नहीं है बाविस कोई नहीं देखे आलू में तो मैं विकास गॉल्ड बीडियों देखने धन्यवाद में